मेरे किसी भी बैग के वीडियो को देखने के पहले आप ये चार वीडियो देखना ना बूलें पहला requirement for making bags इसमें आपको एक bag में कपड़ा कहा मिलेगा उसके लिए zip runner कहा मिलेगा belt कहा मिलेगी, foam कहा मिलेगा, handle या जो भी उसमें समान लगता है एक bag में तो क्या क्या जरूत पड़ती है एक bag को बनाने में तो ये मेरा वीडियो है requirement for making bags इसको ज़रूर देख लेए आपको असानी हो जाएगी फिर उसके बाद quilt कैसे करते हैं क्योंकि मेरे ज्यादा तर bag quilt किये वे होते हैं तो quilt कैसे करते हैं उसके लिए आपको असानी होगी सीखने में मेरे 2nd or 3rd number के वीडियो को देख लेए DIY how to quilt DIY basics of quilting with pencil pouch फिर quilt करने के बाद bag में zip और runner भी लगता है तो zip और runner कैसे डाला जाता है कैसे सिला जाता है तो उसके लिए आप मेरे 4th video देखे Speedcraft DIY zip runner टुको जे तो आपको इसमें काफी आसानी होगी Hello friends नौशकार रजन देनी याज़ा के लिए फिरिक पॉच ले चाहिए हूँ और एक पॉच की जिकार में दो पॉच लाई हूँ और दोनों एक साथ है यह दिखिए यह double zipper pouch है हमारा और इसमें मैंने इस तरह से handle लगया है और यह double zipper box pouch है हमारा फूरी space के साथ है और दोनों एक साथ हम खौल के भी काम कर सकते हैं और इसमें कई सारी चीजें एक साथ हम रख में सकते हैं यह देखिए और दोनों एक साथ पुरे मीचे बाटम से जुड़े हुए हैं तो इसका जो use है उसको हम कई तरीके से कर सकते हैं सफ़र में ले जाने के लिए इसे नमक कोगरा है नमक है चिनी है नीगू है चमचाय काटा है यह सब रख सकते हैं यह दवाईयां रख सकते हैं जेंस के कित के लिए भी यह कामा सकता है काफी कुछ इसमें आप अपना यूजव भी कर सकते हैं किसी को दे भी सकते हैं गुप्त में भी कर सकते हैं इस तरह सी काफी useful पॉच और पॉच तो सभी यूज़त होता है, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि अलग-अलग कई सारे पॉच रखने पड़ते हैं, तो ये मैंने दो पॉच का एक साथ बनाया है और इसमें काफी स्पेस हो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है आज हम बनाएंगे डबल जिपर पॉच उसके लिए हमें समाज चाहिए 10 by 10 के 2-piece कुल्टे, 2 by 8 के 2-piece piping, 10-inch की जिप, 2-runner पॉच नहीं है जहें आप फोल दे सकते हैं, सबसे पहले हम 2 by 8-inch की दो पटिया लेंगे, जो मैंने आप लिकाएं थी, 2 by 8-inch की ये 2-piece है हमार पास, इंको हम आपस में जोड देंगे और इधर से भी जोड देंगे, दोनों साइट से जोड देंगे अब इसको सीधा करेंगे इसको इस तरह से सीधा करने के बाद ये जो जोड आए हैं हमारे, इन दोनों को बराबर रखते वे बीच से सलाई कर देंगे दोनों को आपस में यहां पर फिर से जोड कर देंगे इससे जोडने के बाद इन दोनों के किनारे सिल देंगे और ये हमारी बैल्ट तयार हो गई है अब इसके बाद हम जिप लेंगे यहां पास दो 10x10 के कुल्टेट पीस हैं और ये दो जिप हैं तो मैंने यहां पर मैचिंग लिया है सब और आप भी चाहते हैं तो नहीं तो एक कलर से भी बन सकता है और इसी तरह से मैंने इसलिए ये बैल्ट भी तयार है तो अब हम एक एक पीस में अब ये 10x10 का है तो इसी भी एक एरिये में हम जिप लगातेगे तो इसी में लगातेगे तो इसी में लगातेगे इसमें लगारे देड़े elegant इस तरह से से एक पीस में लगाने के बाद हम इसी मिलाने के γιαतम तो इसे पीस में भी लगातेगे और यह दोनों पीस में लग गई है अब इसमें हमारा अगला काम है यहां पर अपको द्यान देना होगा वहा Legi अब इसमें हम फ़्यासा measurement करेंगे को measurement के लिए हम यहां पर आपको थ्यान देना होगा आप यहां पर हम थोड़ी measurement करेंगे measurement कैसे करना है कि पहले हम दोनों शिकल बिला करके付 निशान लगाएंगे और जो निशान है वो कपड़े के उल्टे साइड में लगेगा यह हमने हाफ किया इस पविंची टेप से हम नहीं निकालेंगे क्योंकि इसमें जिप लग चुकी है और फिर पॉइंट पॉइंट जोड़ना बड़ी दिक्कत का काम हो जाता है अब यह हमने यह दोनों जिप जोड़के यहाँ पर इसका हाफ निकाला अब इस जिप को फिर पलटेंगे और यह जो सेंटर निकाला है इससे यहाँ पर इसके साथ मिला करके और इसका सेंटर यहाँ पर यह निकाल लेंगे फिर इसका भी सेंटर यहां पर निकाल लेगे देखिए बहुत इजी तरीके से में बताऊंगी पॉइंट पॉइंट आपको कुछ भी निकरना पड़ेगा अब यह जो सेंटर निकाला है हमने यह वाला इस सेंटर को पहले पूरा फोल्ड करके निकाला फिर इस सेंटर को हमने हाफ वोल्ड करके निकाला अब इस सेंटर से हमें इस जिप को फिर यहां पर मिलाना है इस तरह से यह देखिए ठीक है और यहां पर यह हमारा इसका सेंटर आ जाएगा दोनों तरफ इस तरह से करना है अब यह जो हमने आखरी लाइन कीची है इसको हम पुरी स्केल से फिल्च लगाएंगे, एक साइट कहीं भी और यहां से दो इंच पर यहां निशान लगाएंगे और दो इंच पर यहां निशान लगाएंगे, अब इस दो इंच के निशान को हम यहां पर त्वेंडा हाफ पर लगाएंगे, यह हमारा त्वेंडा अपर, धाई इंच की नीचे पर फिर से निशान लगाएंगे, ये जो हमने हाफ लिया था इस तरह से, ये जो हाफ आया यहां से फिर हमने 2.5 इंच की दूरी पर निशान लगाया, और 2 इंच यहां से, ये हमने बीच में 6 इंच का एरिया ले लिया, अब हम क्या करेंगे, पर इसको हम इस तरह से रखेंगे जिप को जिप के साथ रखेंगे और यह जो आप प्लाउट देख रहे हैं यह इसको हमें जोड़ना है और जब हम बीच में आएंगे तो यह जो हमने पट्टी बनाई थी इसको इधर मिलाते हुए इधर बंद कर रखते हुए जो खुला सिरा है इसको इसके अंदर डाल देंगे सिदा रखेंगे डाल देंगे और अब इस पर भी हम मशीन चला देंगे और अब इसमें हम रणर डाल देंगे और यहां पर यह देखिए यह हमारी जो बेल्ट है को लग गई है अब इसमें हम रणर डालेंगे यह हमारे रणर पड़का है अब इसको हम बहुत आराम से कॉल्टा करेंगे इस तरह से कॉल्टा करने के बाद पहले लाल वाला जो हमने प्रोशन लिया है इसको अंदर रखेंगे और यह जो सेंटर है हमारा यह जिप है और यह सेंटर है काले वाले ही पीश के जिप को इस काले वाले ही सेंटर से मिलाकरते जिसको भी आपने कट किया है यहाँ पर सिल देगी और नीचे ध्यान रहें लाल वाला नहीं सिलना चाहिए लमने सिल लिया, इसी तरह से जो दूसरा सिरा लालasto को अंदर अधर करते एक सिलों डे। यह अधर यह ध्यान रखना है जो दूसरा पार्ठ है वह नहीं सिलना चाहिए हमारा और इसका भी सेंट्र निकला हुआ है और इसी परक्षिक को हम सिल देंगे आज फ़ड़ा लाइट का प्रॉब्लम है, लाइट प्लप्चुएट कर रही है लेकिन मैं आपको जिपर पाउच बताऊंगे अब इसको हम सीधा करेंगे यह हमने सीधा किया तो हमारे पास एक बॉक्स निकल के आगे अब यह जो दूसरा पाउच है इसको पकड़ते हुए ताकि यह निकले नहीं और इसको हम पुरा उलड़ देंगे इसको बंद कर देते हैं ब्लैक वाले को इसको पकड़ते हुए पूरा उलड़ देंगे तो अंदर ब्लैक भी चला जाएगा और उसी पैटर्ट पर जैसे कि अभी ब्लैक हमने सीला है उसी तरह इसको भी सीलेंगे बाहर आ गया रिखियो ह्मीस लादगिया इन दोनों को मिला करके इसका सेंटरे ना इह पर और इसंटर यह जुन को मिला करके यहाँ पर सिल देना, इसी तरह से दोनों साइट का सिला जाएगा, अब यह जो पाउच है हम इनको वापस उल्टा करेंगे, हमने चक कर लिया, सब सही जुड़ा है, इसको उल्टा करेंगे, पहले कोई भी एक पार्ट को लिएगे, एक वा पाउच को अंदर इसी में बंद कर देंगे, इसको बंद करेंगे, कॉर्णर अच्छे से निकाल लिंगे, और अंदर वाला हटाते हुए अब यह जो कॉर्णर है इसको हमें यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करना है एक इंच का निशान लगाएंगे यह निशान लगाया और इस पर हम मशीन चला देंगे इसी तरह से लाल वाले में और ब्लाक वाले में दोनों में हमें और इसको कट करते चलेंगे और इसको कट करते चलेंगे अब हम लाल वाला कुलेंगे और और काला वाला पाउच अंदर कर देंगे इसलिए मैंने दो कलर में यहां पर बनाया ताकि आप लोगों को समझ में आए दोलों एक कलर का कर देती तो समझाना जड़ा मुश्किल होई राता अब हम इसके भी कॉर्णर सेम प्रोसीजर में इस तरह से 1 हिंज की दूरी पर हमारा पॉच कम्प्लीट देखते दिखते दबल जीपर पॉच पॉच क्या बॉक्स यह हमारा पॉच कम्प्लीट हो गया है यह कुछ इस तरह से जुड़ भी गया और हमको काफी स्पेस दोनों बॉक्स में मिल जाएगी और इसको बैलेंस करने के लिए यह हमारे पास बीच में हैंड डिला गया और इसका जो यूज है इसको आप बच्चों के एक्जाम जब आते हैं तो उसमें भी कर सकते हैं का और खायी सब्सक्राइब में भी काम आसकते जैसे इसको नमक है चिनी है चमश है काटा है चापू है उसको ले जाय सकते हैं या घर में शबा शाम के दवां अलग-अलग कर Coffee चा के लिए चश्में रख सकते हैं प्रस्क्रिप्शन रख सकते है आप इसको चाहें जैसे इस्तमाल कर सकते हैं, आपको दो बॉक्स अलग-अलग नहीं रखने पड़ेंगे, जरुद पड़ने पर आपको आपकी सारी चीज एक साथ मिल जाएगी, तो ये था आज का हमारा डबल जीपर पाउच, मिध है, आपको पसंद आया होगा, लाइक करें, शेर करे करें, सब्सक्राइब करें, और शेर जादा करें, क्योंकि और लोगों को भी फाइदा होतो ज्यादा अच्छा है, नननी फिर कुछ नहीं लेकि आएगी, नमस्कार.